एक दिन की बात है ये दादी जी रमेश की घर काम करवाने के लिए चली जाती हैं और गाह से गुजरते हुए वो बहुत तेजी से रमेश की घर की और जाने लगती हैं और रमेश की घर पहुँच जाती हैं उसके घर जाने के बाद रमेश से कहती हैं कि रमेज बेटा मेरे खेट की खुदाई करना है मेरा खेट बहुत दिनों से खाली पड़ा है क्या तुम मेरे खेट की खुदाई कर दोगे मैं अपने बहुत घुटनों से परिसान हूँ मैं यहाँ पे बहुत मुश्किल से चल कर आई हूँ क्या तुम मेरे खेत की खुदाई कर देते तो मुझे बहुत अच्छा हो जाता और मैं तुम्हे कुछ खाने के लिए भी दे देते तुम अगर तयार हो मेरे खेत की खुदाई करने के लिए तो कल तुम मेरे खेत में आ जाना मैं तुमको बता दूँगी कौन सा मेरा खेत है कहां पर खोदना है ठीक है बेटा अब तुम्हारी मर्जी जो करना है कर लेना ठीक है दादी मा मैं आपकी खेत की खुदाई कल कर दूँगा आप चिंता ना करें आप बेफिकर होकर यहां से अपने घर जाएं आपको कोई भी जरूरत नहीं है मैं आपके खेत की खुदाई कल साम को जरूर कर दूँगा क्योंकि मुझे भी खाने के लिए आज घर पे कुछ नहीं है मेरा बेटा कल से भूखा है मुझे कोई काम भी नहीं मिला है अच्छा हुआ कि आप मेरे घर आ गए मुझे काम कर देने के लिए आप का बहुत सुक्रियादा में बहुत आप का अभारी रहूंगा दादी मा आपने मुझे काम दे दिया मेरे घर में खाना हो जाएगा तभी दादी मा ये बात सुनकर बहुत खुश हो जाती है और अपनी घर की ओल निकल जाती है तभी रमेश का बेटा कहता है कि पापा मुझे बहुत जोर से भूख लगी है घात खाने के लिए घर में कुछ नहीं है मुझे बहुत जादा भूख लग गई है कल से पानी पेकर मैं गी रहा हूँ मुझे अब बर्राफ नहीं होता पिता जी तभी रमेज कहता है की बेटा तुम घबड़ाओ मत मुझे अब काम मिल गया है अब तुमें मैं रोज खाना खिला सकूँगा तुम चिंता मत करो बेटा मैं तुमें अभी बाग में लेकर चलता हूँ जंगलों में जो जहां पर बड़े बड़े फल उगे हैं वहां से तुम आज खा कर अपनी भोग को मिटा लेना कल से तुमें मैं खाना दे दूँगा खाने के लिए तुम थोड़ा भी चिंता मत करना बेटा अगर तुमें कोई भी दिक्कत हो तो मैं तुमारे लिए हूँ ना इतना कहकर रमेश अपनी बेटे को जंगल की ओर ले जाने लगता है और धीरी धीरी करके वह गाँ से गुजरता है गाँ से गुजरते हुए वह अपने बेटे के बारे में सोचकर बहुत चिंतित हो रहा था तभी वह उन दोनों एक घने जंगल में पहुँच जाते हैं जहां पर बहुत से फल थे वह अपने बेटे को लेकर जाता है और अपने बेटे को फल खिलाता है और उसका बेटा सो जाता है फल खाकर तभी वहाँ पर एक तांत्रिक आता है जो उन लोगों को देखकर वहाँ पर बहुत ज्यादा क्रोधित हो जाता है और कहता है क्या मुर्ख वेक्ती तुझे ये नहीं पता ये कितना खतरनाक जांगल ह यहाँ पर कितने खतरनाक खतरनाक जानवार रहते हैं तुझे भी मार डालेंगे तेरे बेटे को भी मार डालेंगे यहाँ से चला जा इतना कहकर तांत्रिक अपनी कुटिया की ओर निकल जाता है और तांत्रिक अपनी कुटिया की चला जाता है तभी रमेश अपने बेटे क वहां से लेकर अपने घर की ओर जाने लगता है रमेश अपने घर की ओर जाही रहा होता है कि वह अपने घर में पहुँच जाता है तभी वह अपने बेटे को उसके खाट पेश उता कर वहां से दादी मा के घर चला जाता है रमेज दादी मा के घर में जाही रहा होता है कि वे उनके घर पहुंचता है और देखता है दादी मा वहाँ पर बैटी है तब ही रमेज उनके पास जाता है और कहता है दादी मा आपका काउन सा खेत खोदना था चलिए मुझे बता दीजिए मैं आपका खेत खोद देता हूँ मेरे पास अभी भी टाइम है मैं कल नहीं मुझे आज ही आपका खेत खोदना है क्यूंकि मेरे घर में खाने के लिए कुछ नहीं है दादी मा ये सब बात सुनकर कहती ह कि तुम घबराओ मत बेटा मैं तुम्हारे लिए खाने का इंतिजाम कर दोंगे तुम अराम से खेत में चलना अभी तुम्हें कोई भी दिक्कत हो तो मुझसे बताओ चलो अब हम दोनों यहां से खेत में चलते हैं रमीज दादी मा ये कहकर रमीज को अपने साथ लेकर खेत क की और रवाना हो जाती हैं और गां से गुजरते हुए हुआ खेत की और जाने लगती हैं और फिर से वह उनको एक तलाब वाला कुटिया मिलती है वह उसे भी पार करते हुए धीरे धीरे से अपनी खेत की और पहुंच जाते हैं खेत में जाते जाते रमीज के पैर से कुछ तकरा जाता है और रमीज उसे उठाता है तो देखता है ओ एक सोने का थैला था दादी मा से पोचता है ये कौन सा है थैला दादी मा कहते हैं कि ये तो सोने का थैला है इससे तो अब हम दोनों करोड़ पती हो जाएंगे अब तुम्हें खाने की कभी भी कोई दिक्कत नहीं हो चलो हम घर चलते हैं इसमें से आधा आधा बात लेंगे इतना कहकर दादी मा सोने का थैला रमेश के हाथ में दे कर घर चली जाते हैं दादी मैं सहर में पढ़ने जाना चाहती हूँ और उसके लिए मुझे कुछ पैसों की जरूरत होगी अगर मैं सहर में पढ़ने जाऊंगी तो मेरा सबना पूरा हो जाएगा और हम सब इस तूटे से मकान में नहीं रहेंगे हम लोग एक नया मकान खरी देंगे और उसी में रहेंगे और फिर जाकर मैं वहाँ से आप नोकरी पा जाओंगी तो आपको लेकर भी वहीं चलूँगी ठीक है बेटा तुम चले जाना लेकिन मैं यहाँ पर अकेले पढ़ जाओंगी मेरा ख्याल कौन रखेगा तुम तो चली जाओगी पढ़ने के लिए अगर यहाँ पर मुझे कुछ हो गया तो मैं तो रुजबेमार रहती हूँ मेरे दबाई टाइम से मुझे कौन खिलाएगा बेटा अगर तुम जाना ही चाहती हो तो चली जाओ लेकिन एक बात का ध्यान रखना मन लगा कर पढ़ना किसी से कुछ मत कहना बेटा तभी रोहनी एसब सुनकर अपने दादी जी की पैर चुने चली जाती है अपने दादी की पैर चुने के बाद हुआ सहर की और रवाना हो जाती है और धीरे धीरे गाउं से निकल कर कुछ गंटे बाद रोसनी सहर में पहुंच जाती है और सहर में गुजरते गुजरते वा अपने रूम की और बढ़ने लगती है और अपने रूम पर पहुंचने के बाद वा रूम पर पहुंच जाती है और अपनी चूपी पर बैट जाती है दो घंटे बाद वा इस्कूल में एडमिशन करवाने के लिए निकल जाती है और फिर वा इस्कूल की ओर जाने लगती है सहर से गुजरते हुए वा भीड भकडो वाले जगां से वा जा रही थी तभी वा एक बहुत बड़े इस्कूल के पास पहुँच गई और इस्कूल में जाने के बाद वा इस्कूल को देखकर बहुत खुश हो गई थी और केविन में जाने के बाद वो मैनेजर के पास गई और मैनेजर से बोला की सर मुझे एडमिशन करवाना था मैं बहुत दूर से आई हूँ मुझे आपके स्कूल में अगर एडमिसन मिल जाती तो मैं बहुत अपने आपको गर्ब महसूस करती सर मुझे एक बार चांस दे देजी आपके स्कूल में पढ़ने का तुम्हारा एडमिसन तो हो जाएगा लेकिन इसके लिए तुम्हें दो लाग रुपए देने पड़ेंगे क्योंकि एडमिसन फीज दो लाग रुपए होती है बड़े स्कूलों में अगर तुम्हारे पास दो लाग रुपए है तो तुम दे कर एडमिसन करवा सकती हो अगर नहीं है तो फिर तुम तुमारा एडमिसन नहीं होगा तुम यहां से चले जाओ यह सुनकर रोसनी बहुत चिंतित हो जाती है और स्कूल से बाहर आ जाती है और अपने रूम की ओर जाने लगती है तब ही वा फिर से भीड और भकड़ों वाले जगां से गुजरते गुजरते बड़े बड़े बिल्डिंगों वाले सहरों से गुजर रही होती है और गुजरते गुजरते वा या सोचती है कि अब मेरा क्या होगा अपने रूम पर पहुँचने के बाद उसे बहुत दुख हुआ और फिर वा बैट कर सोफे पर अपने माँ के बारे में सोचने लगती है और उसको घर की याद आ जाती है तभी उसकी माँ गाओं में डिड़ हो जाती है और फिर जाकर उसकी माँ को मरे देखकर पड़ोसन आके रोने लगती है और उन लोगों को रोते देख किसी ने उसकी बेटी को खबर कर दी और फिर उसकी बेटी या बात सुनकर जल्दी से सहर से गाओं की और लोटने की तैयारी करने लगी और फिर जाकर वा बिल्डिंगों वाले सहरों से गुजरते हुए अपने गाओं की और जाने लगती है धीरे धीरे करकर वा अपने गाओं की और आ जाती है और फिर अपने गाओं से गुजरते हुए वा अपने घर की और जाने लगती है और अपने घर पर आकर अपने उच्छी साल बात की बात बहुत तेजी से रोने करकर और सिटल होते रोते रोते तो घटने पती के साथ रहने लगती थी एक दिन की बात है रमेश अपने मा के पास आता है और वहाँ पर खड़े होकर अपने मा से कहता है कि माँ मेरी पढ़ाई पूरी हो गई और अब मैं सहर में कमाने के लिए जाने वाला हूँ और मैं सोच रहा हूँ कि मैं आजी कमाने के लिए रवाना हो जाँ क्योंकि घर के हालाद देखकर मुझे अब और पढ़ने का मन नहीं कर रहा है आप लोग इस गरीबी में कैसे ची रहे हैं मुझे पता है बेटा अगर तू कमाने के लिए चला जाएगा तो हम दोनों का ख्याल कौन रखेगा घर में अगर कोई परेसाने होई तो हम दोनों कहां जाएंगे किसको बलाने जाएंगे बेटा तुमी बताओ हम दोनों अकेले रहेंगे कैसे रह पाएंगे अकेले अगर तूम्हारे धेर जाने का मन है तो तुम जा सकते हो लेकिन तुम ओहाँ पर जाने के बाद बहुत मन से काम करना किसी से लड़ाई जगड़ा मत करना बेटा बहुत खराब जग़ा होती है उस सहर हाँ बेटा तुम्हारी मासा ही कह रही है तुम वहाँ पर जाओ और अच्छे से मन लगा कर कमाना अगर कोई भी तकलिप और दिक्कत हो तो हमें फोन करके जरूर बता देना बेटा क्योंकि हमें भी तुमारी बहुत फिक्र होगे तुम वहाँ पर चले जाओगे तुम जाओगे तो हमें बहुत दोख होगा लेकिन तुम्हें जाना ही पड़ेगा हम दोनों के लिए कमाने के लिए अगर तुम नहीं जाओगे तो ऐसी भोकी हालत में हम कुछ दिन बाद सड़क पर आ जाएंगे बेटा अगर तुम जाओगे तो पैसा भेजोगे तो बहुत मन से काम करोगे तभी हम दूसरा और अच्छा मकान ले पाएंगे बेटा तभी रमेश अपने मा का और अपने पिता जी का पैर छुने लगता है और पैर छुने के बाद वे सहर में जाने के लिए रवाना हो जाता है और सहर के ओर बढ़ने लगता है धीरे धीरे सहर में दो दिन बाद हुए सहर में पहुंच जाता है और सहर में पहुंचने के बाद हुँ अपने रूम की और बढ़ने लगता है और अपने रूम पे भी पहुंच जाता है अपने रूम पे पहुंचने के बाद हुँ अपने घर पे फोन लगा कर बात करने लगता है अपने माँ से फोन में बात करता है और अपने माँ से कहता है कि मा मैं पहुँच गया हूँ, कोई भी चिंता हो मत लेना और कोई भी परिसानी दिक्कत हो तो मुझे जरूर बता देना मैं यहां से पैसा भेज़ दूंगा, तुम दोनों लोग बहुत अराम से रहना, काम करने क कि जी का मत जाना मैं जितना हो सके उतना मदद करूंगा, और फिर बैठ जाता है, अपने माँ के घर के हालातों के बारे में बहुत देरी तक सोचता है, कुछी दिन बाद सेट रमेश के घर आता है, और आकर कहता है उसके माँ से की, मेरे खेट का करचा कब दे रहे हो के बाबुजी, अगर मेरा करचा जल्दी नहीं लटाए, तो मुझे मजबूरान तुमारा घर हड़ापना पड़ेगा, इतना तो तुम्हें पता ही, करचा ना देने पर तुम्हारा घर तुम से छिंग जाएगा, तभी रमेश के बाबुजी खड़े होते हैं, और कहते हैं करचा जल्दी नहीं है, इसा आप मत करिया, मुझे कुछ दिन के लिए महलत दे देजी, मैं आपका करचा अवस्तील लुटा दूंगा, अगर आपको करचा नहीं लटाता हैं, तो आप मेरा घर ले लिजेगा, लेकिन मुझे कुछ दिन के लिए टाइम देजीए, मेरा बड़ाईये नहीं तबी सेट ये सुनकर वहां से लोड़ जाता है अपने घर की और और उन दोनों उसे देखकर चिंतित हो जाता है। अब ये हमारे साथ हम लोगों के साथ इसी घर में रहेगी और अब ये हमारे साथ इस घर में रहेगी और हम लोगों का हाथ बटाएगी और आप लोगों का सारा काम करेगी आप लोगों को किस करना नहीं पड़ेगा सभी काम ये कर सकते हैं। मैंने तुझे इसलिए पैदा किया था कि तू जाकर अपने मन से साधी कर ले तू तो आपर कमाने के लिए गया था तो यह क्या कर लिया है क्या रहे नलायक बेटे मैंने तो सोचा भी नहीं था कि तू एक दिन इतना नीच काम कर देगा मेरे हम लोगों के साथ तुने ये क्या कर दिया अगर तुझे साधी ही करनी थी तो तू हम लोगों से बताता हम दोनों तेरी साधी करा देते लेकिन तुझे अपने से साधी करके आने की क्या ज़रूरती तू तो कमाने गया था ना तब ही रमेज की पतनी बाबु जी की और हाथ करके कहती है कि रे बुढ़े तू सांत रे तू धिर मत बोल तेरे पास हिम्मत है तो तुम दोनों इसी घर से अब भी निकल जाओ अमीर और गरीब का बटवारा एक दिन की बात है सुनीता के ससुर जी का देहान्त हो जाता है और उनके दोनों बेटे को बुलाया जाता है वो दोनों अपने पीता को मरे देखकर बहुत तेजी से रोने लगते हैं कुछ दिन बात की बात है रमेश अपने बड़े भाई रोहन से कहता है कि भाई मैं बड़ा हो गया हूँ अब मैं सहर में जाकर काम करूंगा और वहां से पैसे भेजूंगा तो तुम ये घर चलाना ठीक है और कोई भी तकलिफ हो तो मुझे फोन करके बता देना मैं पैसा बेज दोंगा मैं जाओंगा तो एक साल के बाद ही लटूंगा ठीक है भाई इतना कहिने के बाद रोहन घर से बाहर निकल जाता है सहर की ओर रवाना होने के लिए और сок की ओर समया जाता है तभी तभी रोहन अपने पतनी से कहता है कि मैं अपीस चाहर हूँ अगर कुछ मं तो मुझे फोन करके बता देना मैं वहाँ पर काम करूंगा फिर वहाँ साम के छे बजी के बाद आऊंगा मुझे बार बार परिसान मत करना फोन करके कि ये समान लाना है सब्जी लाना है ठीक है इतना सब कुछ कहने के बाद रोहन ओपिस की ओर निकल जाता है और धीरे धीरे ओफिस की ओर जाने लगता है उसकी पत्मी दोनों भाईयों को इधर उधर जाके देख बहुत टेंसन में हो जाती है तभी उसका बेटा बाहर से खेल कर घर के अंदर आता है और अपने माँ से कह अब लगता है कि मां मेरे सारे दोस्त इसकूल पढ़ने जाते हैं और आप मेरा भी इसकूल में दाखिला करवा दिजें झाल करवा कि अगर पढ़ने जाना चाहता हूं अगर मैं पढ़ने जाओंगा तो एक दिन मैं अपनी सपने को पूरा कर पाऊंगा और मैं डाप्टर इतना सब सुनने के बाद उसकी मा कहती है कि बेटा तुम्हें तो पता ही है कि हम लोग कितने गरीब हैं हमारे पास खाने के लिए वैसे नहीं है तो मैं तुम्हारा स्कूल में दाखिला कहां से करागा इतना सुनते ही सुनीता का बेटा गुसे से बाहर की और जाने लगता है और बाहर की और चला जाता है तब इसकी पतनी देखकर बहुत ज़्यादा चिंतित हो जाती है और घर के अंदर चली जाती है घर में कोई भी काम हो करने के लिए अंदर चली जाती है कुछ साल बाद की बात है रमेश सहर से लोट कर अपने घर आता है अपने साथ एक अपनी औरत को भी लेकर आता है तभी जोर जोर से चिला कर कहता है भाईया भावी इदार आओ देखो मैं अपने साथ किसको लेकर आया हूँ तब ही उसके भाईया भावी आर जाते हैं भाईया देखो मैं साधी कर लिया ये मेरे पत्नी है और आज से ये इसी घर में रहेंगी मुझे इससे प्यार हो गया था इसलिए मैंने इससे साधी कर लिया ये मेरे लिये अपनी जान भी दे सकती है तभी उसके भाईया कहते हैं कि छोटे तूने ये क्या कर दिया दाजी के मरने के बाद तूने तो अपना रंग और धंग ही बदल डाला साधी करनी होती तो तू मुझसे कहता मैं तेरी साधी करवा देता तो कहां से इसे उठा लाया अभी जा और इसे वहाँ पर छोड़ करा जहां पर ये थी अगर ये घर में रहेगे तो हम दोनों इस घर में नहीं रहेंगे या फिर ये इस घर में रहे या फिर हम दोनों इस घर में तीनों लोग रह सकते हैं ये नहीं रहेगे इस घर में तभी सुरेश अपने भाई से बड़े आवाज में कहता है कि आप दोनों इस घर से निकल जाओ ये शिर्फ आप दोनों का घर नहीं अब हम दोनों का भी घर हो गया है अगर आप इस घर में रहेंगे तो हम दोनों यहाँ पर नहीं रहेंगे अगर आप दोनों यहाँ से चले जाए तो किटपया करके बहुत महरबानी हो जाएगी और अभी इसी वक्त आप दोनों इस घर से बेदखल हो जाएं तो ही अच्छा रहेगा तब ही ओ दोनों नराज जीते से और इस अपने प्यारे से गर से बाहर की ओर चले जाते हैं और ये दोनों देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं